नमस्कार दोस्तों, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट Sachin स्वागत करता हूं आपका मेरे YouTube channel expert CA Sachin पर। और 43BH जो इस समय सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल है और सबसे ज़्यादा इफेक्ट करेगा पूरी इंडिया के बिजनेसमैन को, करीबन यकीन मानिए 35 से 40 करोड़ लोग हैं जो इस सेक्शन को अफेक्ट करेंगे, या तो फायदे में या नुकसान में। इसके ऊपर मैं तीन वीडियो डाल चुका हूं, प्रैक्टिकल है बिल्कुल और एक्यूरेट है, कोई डाउट नहीं है। 44ADA को लेके बहुत कंफ्यूजन है लोगों में, मुझे लोग कमेंट कर रहे हैं, फ़ोन भी कर रहे हैं, कह रहे हैं सर आप 44AD और ADA पे प्रेजेंटिव पे गलत बता रहे हो कि ये अप्लाई होगा, ये अप्लाई नहीं होगा। बहुत सारे आर्टिकल भेज रहे हैं, वीडियो भेज रहे हैं मेरे को लोगों की कि इतना बड़ा ऑथर है, इतना बड़ा आदमी है, मैं नाम नहीं लूँगा, ये भी बोल रहा है आप तो बिल्कुल गलत बता रहे हो, मिस इन्फॉर्मेशन शेयर मत करो यूट्यूब पर। आज मैं बताऊंगा कि क्यों मैं कहता हूं कि प्रिजम्पटिव पे 44AD, 44ADA और 44AE जो प्रिजम्पटिव टैक्सेशन है इस पर ये 43BH लागू होगा। यस, क्या रीजन है, छह बताऊंगा, छह बातों से, और आप वीडियो देखने के बाद कहोगे हाँ यार ये लागू होगा। देखिए मैं इस प्रोविजन के अगेंस्ट नहीं हूँ, मैं बार बार बोल रहा हूँ, मैं इसके फेवर में हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज है, वो भी बताऊंगा क्या डिफिकल्टी है जिसकी वजह से ये इंप्लीमेंट होने में बहुत दिक्कत करेगा। सबसे पहले क्यों लागू होगा ये समझ लीजिए। सेक्शन 43B स्टार्ट होता है नॉन ऑब्स्टेंट क्लॉज से, यानी कि लिखा हुआ वहां पे नॉट विथ स्टैंडिंग एनीथिंग कंटेन, यानी कि कहीं भी कुछ भी लिखा हो, हिंदी में बता रहा हूं, notwithstanding anything contain in any other provision of this act. This act का मतलब इनकम टैक्स एक्ट, यानी कि प्रोविजन में कहीं पे भी कुछ भी लिखा हो उसकी बात नहीं मानी जाएगी, इसकी बात मानी जाएगी। यानी कि स्टार्ट किससे हो रहा है कि सिर्फ इसकी बात सबसे पहले रखी जाए। अगर जब ये बात आ जाती है तो इसका मतलब 44AD, 44ADA और 44AE में कुछ भी लिखा है कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसका मतलब इस पे भी अप्लाई होगा। सेक्शन 43B की स्टार्टिंग यही है, जिस स्टार्टिंग ने बोल दिया कि किसी भी एक्ट में कुछ भी लिखा हो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। 44AD में या AE में यह नहीं लिखा हुआ कि 43B की compliance नहीं करनी है। अब एक पॉइंट और, 43B पहले आता है कंप्लाई करने के लिए स्टेच्यूटरी लायबिलिटी, और 44AD, ADA, AE बाद में आता है। 43B 1983 में आया था, यानी कि पहले आपको 43B की compliance करनी है, उसके बाद 44AD, ADA, AE आते हैं, सेक्शन बाद में आते हैं। तो क्या हुआ, 43B हमेशा प्रिवेल करेगा, प्रेसिडेंट करेगा ओवर 44AD, 44ADA और 44AE में। इस वजह से मैं कह रहा हूं ये सेक्शन लगेगा। अच्छा, मेरी इसी बात को प्रूफ करता है ये case law, Panaji tribunal in case of goods luck kinetic versus ITO.
ये मैंने शेयर कर दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है, आप इसे पढ़ना, जिसमें इसने ही कहा कि 44AD और ADA और AE की वजह से आप अपनी स्टेचुटरी लायबिलिटी से बच नहीं सकते। 43B क्या कहता, क्यों आया था कि जो स्टेचुटरी लायबिलिटी है आप उसको पूरा करोगे, ये नहीं कि आपने Presumptive लिया 6% या 8% या इसके अंदर गाड़ियों के हिसाब से तो आप बाकी चीज़ों को भूल जाओ। अरे भैया वो एक मैकेनिज्म है, स्मॉल टैक्स पेयर के लिए आया था ताकि उनको हेल्प हो सके। इसका मतलब ये नहीं है कि वो बाकी चीज़ों को इग्नोर कर दें। इस केस लॉ को पढ़ना आपको हेल्प मिलेगी। तीसरा पॉइंट 43B क्या कहता है, आपका एम्प्लॉयर का पीएफ है, ईएसआई है, जीएसटी है या कोई लोन का इंटरेस्ट है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, एनबीएफसी से, वो आपको टाइमली पे करना है। क्या आप 44AD, ADA में या 44AE में भर रहे हो तो क्या आप अपना टीडीएस जमा ही नहीं कराओगे? क्या अपना पीएफ जमा नहीं कराओगे? ईएसआई जमा ही नहीं कराओगे? बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सब तो ITR से पहले पहले जमा करने हैं। लेकिन एक वो भी आता है एम्प्लॉयर का पीएफ, एम्प्लॉइज का, एम्प्लॉय का पीएफ एसआई वो भी ड्यू डेट पे जमा करना पड़ता है। यहाँ तो हमें 15 दिन मिल रहे हैं, 45 दिन मिल भी रहे हैं क्रेडिटर्स को पेमेंट करने की। एम्प्लॉय पीएफ और ईएसआई ड्यू डेट पे जमा होना है, यानी कि अगर पीएफ 15 तारीख की बजाय 16 को जमा हुआ आपका, कभी भी एक दिन लेट हो गया तो आपको वो खर्चा नहीं मिलेगा, वो आपकी इनकम बन जाएगी। बहुत सारे केस चल रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने भी डिपार्टमेंट के फेवर में दिया है, बहुत लिटिगेशन चल रही जबरदस्त इसके ऊपर। जब तक सरकार कुछ नहीं करेगी इसमें आदमी मर गया है। क्रक्स क्या है, 44AD और ADA जो आए हैं सिर्फ हेल्पिंग करने के लिए स्मॉल टैक्स पेयर को आए हैं, बट वो वायलेट नहीं कर सकते अदर स्टेचुटरी रिक्वायरमेंट 43B की, जैसे टीडीएस हो गया, एम्प्लॉयर पीएफ हो गया, इन सबको टाइमली आपको जमा करना है। इन केस में क्या है, बिफोर फाइलिंग ITR, यानी कि यहाँ तो टाइम मिल जाता है। अगर आपका 31 मार्च को कुछ जीएसटी ड्यू है और आपने ITR फाइलिंग से पहले पहले जमा कर दिया, अलाउ हो जाएगा। लेकिन बाकियों में क्या है, जो एच की बात कर रहा हूँ, इसमें आपको वही 15 दिन और 45 दिन। अब 5 पॉइंट बता दिए, आपका मन तो कर रहा होगा कि हाँ लगना तो है, लेकिन आपका दिल नहीं मान रहा होगा। देखिए एक चीज मैं यहाँ बता दूं, हम प्रोफेशनल्स हैं या कोई बिजनेसमैन है, हम प्रोविजन को अपने कंफर्ट के हिसाब से इस्तेमाल करते हैं। क्या मेरे लिए क्या ठीक है, मुझे किसमें कंफर्ट आ रहा है, मैं वो देखूं। ये रिजिड प्रोविजन है, स्ट्रिक्ट प्रोविजन है जो हमें फॉलो करने हैं। 43B H स्टेचुटरी लायबिलिटी को लेके जो सोशल इकोनॉमिक वेलफेयर की वजह से आया है, आप इसमें ये नहीं कह सकते यार इसमें ऐसे अप्लाई कर दूं इसमें मेरा फायदा है, ऐसे अप्लाई कर दूं इसमें मेरा फायदा है। एक चीज और, आप कहेंगे मैं बुक्स ऑफ अकाउंट तो बनाता ही नहीं हूं, तो मैं अपने क्रेडिटर निकालूं कैसे? क्या कोई बिजनेसमैन ये कह सकता है कि मेरे को पता नहीं है कि मुझे कितने क्रेडिटर पे करने हैं? क्या जीएसटी नहीं फाइलिंग करता होगा जिसकी टर्नओवर 1 करोड़ 2 करोड़ हो रही है? क्या मैन्युफैक्चरर अपना रिकॉर्ड नहीं रखता होगा? क्या आप ITR के अंदर क्रेडिटर्स की डिटेल नहीं डालते पर्टिकुलर ऑफ बिजनेस के अंदर जब ITR फाइल करते हो? मांगता है ना वो। मान लीजिए किसी की 1.5 करोड़ की सेल है और उसने उसमें 10 लाख रुपए क्रेडिटर रखे, तो क्या आप ये नहीं पता होगा कि 10 लाख क्रेडिटर कौन से हैं, उसकी पेमेंट कब ड्यू हुई है? जब असेसमेंट होगा तो आपसे 44AD में भी क्रेडिटर्स की डिटेल मांगी जाएगी दोस्तों। तो क्रक्स यही है, 44AD, ADA और AE में ये प्रोविजन एप्लीकेबल होगा। अपने क्लाइंट को समझाइए। कल को जब क्लाइंट की एडिशन होगी, क्लाइंट आप ही को गाली बकेगा ऐसे प्रोफेशनली कि तूने मुझे बताया क्यों नहीं यार, मैं तो पे कर देता, 10 लाख की तो मेरी एफडी थी, मैं पे कर देता, मैं कहीं से लोन ले लेता ब्याज पे 1% पे, मैं 30% टैक्स से बच जाता, इंटरेस्ट से बच जाता, पेनल्टी से बच जाता, तूने क्यों नहीं डिसअलाउंस करी? हमें गाली सुनने को मिलती है, क्लाइंट कुछ नहीं कहता। और क्लाइंट को भी बोल रहा हूँ मैं, अगर कोई व्यापारी देख रहा है तो इन चीज़ों को ध्यान रखे, प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज है नो डाउट, और हो सकता है आपका व्यू इस पर थोड़ा सा अलग हो। आप कमेंट बॉक्स में मेरे से इस पर डिस्कशन कर सकते हैं, हेल्थी डिस्कशन हमेशा वेलकम है, पर कुछ उल्टा सीधा मत लिखिएगा कि तेरे को पता नहीं है तू कैसे सीए बन गया, ये वो सब बेकार की बातें हैं। डिस्कशन कीजिए, अलाउ है, अच्छा लगता है, कोई डिबेट करना चाहता है वो भी कर सकता है, लेकिन 43B(h प्रोविजन 44ADA, AE, ADA पे लागू होंगे। प्रिजम्पटिव टैक्सेशन पे क्रेडिटर जब दिखाओगे तब आपकी इंक्वायरी हो सकती है कि आपने ये रूल फॉलो करा या नहीं। बहुत ही कंट्रोवर्शियल टॉपिक है दोस्तों, तो मैं चाहूँगा आप इसे अपने सर्कल पे, व्हाट्सएप, फेसबुक सब जगह शेयर करें। चार्टर्ड अकाउंटेंट है तो क्लाइंट को भेजें, क्लाइंट है तो अपने सीए को, प्रोफेशनल्स को भेजें, ताकि वो इस रूल में इंप्लीमेंट करने में आपकी हेल्प कर सके। और मैं इस टॉपिक पे लगातार वीडियो डाल रहा हूँ ताकि आप पे जो भी कंफ्यूजन हो दिमाग में वो दूर हो जाए। उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एक ही बार क्लिक करना होता है दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब हो जाता है, हर बार क्लिक करने की जरूरत नहीं है। और कोई टॉपिक पे चाहते हैं मैं वीडियो बनाऊं, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। कोई क्वेरी है वो भी मेरे से पूछ सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर है, किसी चीज़ पे क्लैरिफिकेशन चाहते हैं आप मुझे कॉल करके भी बात कर सकते हैं। मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।